हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब लोग? तो guys welcome back to the ixamBee. तो जैसे कि आप सब जानते हैं, I myself Ishaan Gupta, इधर मैं आपका accountancy and auditing part cover up करवाने आया हूं फॉर your UPSC EPFO exam. अब गाइस आज हमारा एक नया टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किए थे कुछ important MCQs on accounting terms. अब अगर हम सिलेबस की बात करें, सिलेबस में आपका सिंपली मेंशन है accounting principles, लेकिन मैंने जब लास्ट ईयर का एग्जाम देखा तो उसमें आपका सिंपली बेसिक अकाउंटेंसी पूरी की पूरी आई है, likewise journal entries, likewise ledger, likewise trial balance. तो आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं दैट जो accounting principles, जो आपका एक तरह से सिलेबस में स्पेसिफिकली मेंशन है। तो ये जो टॉपिक है ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाएगा, क्योंकि ये तो सिलेबस में एज इट इज मेंशन्ड है, ठीक है ना। तो उसी हिसाब से हम इधर पढ़ेंगे। आपको प्रॉपर्ली इसके एमसीक्यूज भी बताऊंगा कि किस तरह के एमसीक्यूज बना सकते हैं एग्जामिनर, आपने उसका क्या राइट अप्रोच जाना चाहिए, क्योंकि हमेशा आपको मैं वेरी फर्स्ट लेक्चर से बोलते आ रहा हूं कि इस ये जो आपका टॉपिक है अकाउंटेंसी, अगर इसमें आपने कंसेप्ट पा लिया आपके मार्क्स कहीं नहीं जाने वाले, आपके मार्क्स पक्का आ जाएंगे अगर आपने इसके कंसेप्ट अच्छी तरह पकड़ लिया। तो चलो गाइस बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं। आज हमारा टॉपिक है जो accounting principles. लाइकवाइज आप में से बड़े से ऐसे स्टूडेंट्स होंगे, साइंस के स्टूडेंट्स होंगे, आप सब भी साइंस में, केमिस्ट्री में कुछ लॉज पढ़ते हो, कुछ प्रिंसिपल्स पढ़ते हो। क्या होते हैं वो प्रिंसिपल्स? प्रिंसिपल्स कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो एक तरह से बताते हैं अकाउंटेंट को कि कैसे किस चीज को मद्देनजर रखते हुए आपने accounting करनी है, किन चीजों को ध्यान में रखते हुए आपने रिकॉर्डिंग करनी है। That are some principles. कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं जो हम इसमें भी डिस्कस करेंगे। अराउंड सेवन एट आपके इधर मैंने कंसेप्ट्स डाले हैं, प्रॉपरली उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। उसमें हम डिस्कस करेंगे कि हाँ ये कंसेप्ट क्यों आया, इस कंसेप्ट से किस तरह का क्वेश्चन बन सकता है। तो एंड तक इस वीडियो को जरूर देखना। तो चलो गाइस बात करते हैं हमने कंसेप्ट नंबर वन क्या कहते हैं। कंसेप्ट नंबर वन है that is related to separate entity. Separate entity concept की बात हो रही है, ठीक है। तो सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट आपको एक बार मैं समझाता हूं। सबसे पहले मैं समझाता हूं अपने एंड से, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे कि, कि मैंने इसमें लिखा क्या हुआ। अगर हम बात करें, ध्यान से सुनना, एक होता है बिजनेसमैन और एक आपका होता है that is your businessman के साथ आपका होता है एक बिजनेस, बिजनेस हाउस लिख लो या ऑर्गेनाइजेशन लिख लो, ठीक है। अब याद रखना, जब हमने इस बिजनेस हाउस की रजिस्ट्रेशन करा दी, जब हमने इस बिजनेस हाउस की रजिस्ट्रेशन करा दी, तो ये ना एक नया एंटिटी बन गया, एक नया सेपरेट एंटिटी बन गया, मतलब कि इसका जन्म हो गया, इसका जन्म हो गया। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर अपने बिजनेस की रजिस्ट्रेशन करा लेते हो, ये जो है ये एक अलग इंसान पैदा हो गया, अलग इंसान पैदा हो गया। बस फर्क ये है, ये जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है that will be a That will be a artificial person. ये कौन होगा? Artificial person. लेकिन ये जो बिजनेसमैन है that is a natural person, जो सांस भी ले रहा है, खाना भी खा रहा है, सब कुछ कर रहा है। लेकिन जो ये हमारा है बिजनेस हाउस, ये हमारा क्या बनेगा? एक आर्टिफिशियल पर्सन बनेगा। ये सांस नहीं लेगा, खाना नहीं खाएगा, चलेगा नहीं, बाकी सब कुछ करेगा। अपने नाम पे ये घर तक खरीद सकता है एक बिजनेस, अपने नाम पे ये गाड़ी तक खरीद सकता है, अपने नाम पे किसी के ऊपर केस भी कर सकता है। एक आपके सामने एग्जांपल ले लेता हूं। फॉर एग्जांपल हम आ, बात करते हैं, एक मिस्टर एक्स है, एक मिस्टर एक्स है, उन्होंने एक बिजनेस सेटअप किया एबीसी कंपनी। क्या सेटअप किया? ABC company. अब ये जो एबीसी कंपनी है ये अपने नाम पे घर तक खरीद सकती है, अपने नाम पे घर तक खरीद सकती है। और ये जो मिस्टर एक्स है ये भी अपने नाम पे घर खरीद सकते हैं। समझ रहे हो? अब कहने का मतलब ये है, सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट कहता है कि आपके दो अलग-अलग एंटिटी का जन्म हो गया, आपके दो अलग-अलग एंटिटी का जन्म हो गया। आपने इसी के तहत कहा गया है डैट सेपरेट एंटिटी के तहत ही बोला गया है that the business is separate and businessman is separate. Further, the separate entity concept states that we should always separate record the transaction of a business and its owner. अब आपको मैंने इस एक लेक्चर में बताया था कैपिटल के बारे में, एक लेक्चर में मैंने आपको बताया था ड्राइंग्स के बारे में। कैपिटल क्या है सर? कैपिटल वो पैसा है जो ओनर ने बिजनेस में इन्वेस्ट किया है। सर ड्राइंग वो पैसा है जो ओनर ने बिजनेस से निकाला है। आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा, सर ये क्यों लिखे? ओनर तो जो मर्जी करे, ओनर तो उसका मालिक है। यही चीज कह रहे हैं, जब आप accounting कर रहे हो तो जब भी आप अपना पैसा लगाते हो आपने उसकी रिकॉर्डिंग करनी है, जब भी आप पैसा बिजनेस से निकालते हो अपने पर्सनल यूज के लिए उसकी भी रिकॉर्डिंग करनी है, क्योंकि आप दो अलग-अलग इंसान हो, एक जो बिजनेस, ठीक है, और एक जो बिजनेसमैन, ये दो अलग-अलग एंटिटी है। आपसे तो क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, किस कंसेप्ट के तहत कैपिटल और ड्राइंग की एंट्री होती है? आपने बोला सर सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट के तहत कैपिटल अकाउंट और ड्राइंग की एंट्री होती है। होप सो क्लियर होगा। आगे बात करते हैं अपने कंसेप्ट नंबर टू। ये रहा, कहता है मनी मेजरमेंट कंसेप्ट, ठीक है। तो जैसे कि नाम ही बता रहा है मनी मेजरमेंट कंसेप्ट। अब ये कंसेप्ट कैसा है? कहता है मनी मेजरमेंट कंसेप्ट कहता है that this concept says that only transaction which are measurable in terms of money, जिसको आप पैसे में तोल सकते हो उसी की आप accounting में रिकॉर्डिंग कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मेरा एक एम्प्लॉय है, फॉर एग्जाम्पल मेरा एक एम्प्लॉय है जो बड़ा ही ऑनेस्ट है। ऑब्वियस सी बात है, जो एक ऑनेस्ट पर्सन होगा वो बिजनेस के लिए एक अच्छा एसेट है, जो अच्छी कमाई करके देगा, हमें धोखा नहीं देगा।
लेकिन ये जो ऑनेस्टी है, क्या आप इसको पैसे में तोल सकते हो? क्या आप इस ऑनेस्टी को बोल सकते हो मेरा ये मिस्टर एक्स एम्प्लॉय है, ये मेरा दस परसेंट, दस रुपए ऑनेस्ट है, ये मेरा मिस्टर वाई है, ये नब्बे रुपए ऑनेस्ट है, ऐसा तोल सकते हो? नहीं तोल सकते। तो इसके कारण ये जो ऑनेस्टी वर्ड है, ये जो ह्यूमन रिसोर्स वर्ड है, इसकी हम रिकॉर्डिंग नहीं करते, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग हम रिकॉर्डिंग नहीं करते। तो याद रखना, सिर्फ सिंपली उन्हीं की हम एंट्री कर सकते हैं जो पैसे में आप जिनको तोल सकते हो। इसमें क्वेश्चन यही आ सकता है, लाइकवाइज आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा why the qualification of employees are not recorded, why the qualification of employees are not recorded in financial book. तो आपने बोला sir just because of money measurement, क्या आप किसी की क्वालिफिकेशन को भी पैसे में तोल सकते हो? नहीं तोल सकते। चाहे वो एमबीए करके आया है, जो मर्जी करके आया है, आईआईटी से पढ़ के आया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम उसकी रिकॉर्डिंग accounting में नहीं करते। समझ आई? तो ये क्वेश्चन उधर पूछा जा सकता है। बात करते हैं अपने नेक्स्ट कंसेप्ट की, ठीक है। होप सो यार ये दो कंसेप्ट क्लियर होंगे, बड़े अच्छे तरीके से मैंने आपको समझाया, एग्जाम्पल देख के समझाया है। अगर अच्छा लग रहा है एक बार आप लाइक बटन को जरूर दबा देना। आगे बात करते हैं अपना, नीचे जैसे मैंने लिख दिया qualification experience are not recorded. आगे बात करते हैं पीरियोडिसिटी। नेक्स्ट कंसेप्ट है पीरियोडिसिटी। नाम जैसे बता रहा है पीरियड। होता क्या है, देखो एक बिजनेस है, फॉर एग्जाम्पल मेरे बिजनेस की लाइफ है दस साल, मेरे बिजनेस की क्या लाइफ है टेन इयर्स। पीरियोडिसिटी के कंसेप्ट के तहत कहता है आपने अपनी बिजनेस की लाइफ को प्रॉपरली शॉर्ट इंटरवल्स में डिवाइड करना और कोशिश करनी है कि उसको accounting ईयर के अकॉर्डिंग डिवाइड करो। Likewise first April to thirty first March. तो याद रखना ये जो दस साल है मैंने इसको क्या करना है प्रॉपरली एक पीरियड के अकॉर्डिंग डिवाइड करना है। ये नहीं है जब मेरा बिजनेस बंद होगा दस साल बाद मैं तब उसकी एंट्री करूंगा, ये नहीं है, ठीक है। तो हर एक पीरियड प्रॉपरली आप सोच रहे हो तीन महीने बाद आपने रिकॉर्डिंग करनी है तो आप तीन महीने बाद भी कर सकते हो, लेकिन मैक्सिमम जनरली एक साल का ही होता है हमारा accounting पीरियड। तो पीरियोडिसिटी कंसेप्ट यही कहता है आपने अपनी लाइफ ऑफ द बिजनेस को एक शॉर्ट इंटरवल्स में डिवाइड करना है और उसको बोलते हैं पीरियोडिसिटी, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की। नेक्स्ट कंसेप्ट है एक्रूअल कंसेप्ट। अब ये हम पहले भी शायद से डिस्कस कर चुके हैं, आपको याद होगा बेसिस ऑफ accounting में हमने किया था। बेसिस ऑफ accounting में क्या किया था मैंने आपको बताया, एक होता है एक्रूअल कंसेप्ट, एक आपका होता है cash basis. Accrual basis, cash basis. Accrual basis कहता है आपने एंट्री तब करनी है जब वो ड्यू हो जाए।
जब वो ड्यू हो जाए या कैश पेमेंट हो जाए तब आपने उसकी एंट्री करनी है। लेकिन कैश बेसिस कहता है आपने एंट्री तब करनी है जब पैसा आएगा या जाएगा, जब कैश पेड होगा या तो कैश रिसीव्ड होगा। आपके पास ये दो चार है बस। तो एक्रूअल कंसेप्ट यही कहता है कि accounting में आपने तब रिकॉर्डिंग करनी है when they have been earned, when they have been expended, not received और पेड। हमें रिसीव्ड और पेड से मतलब नहीं है कि हम साल बाद पैसा देंगे, ऐसा नहीं है। जब ड्यू हो गई तभी आपने उसकी एंट्री कर दी। अब इसका एमसीक्यू क्या बन सकता है सर? इसका एमसीक्यू बन सकता है, आपसे पूछा जाएगा किस कंसेप्ट के तहत outstanding incomes are recorded, outstanding expenses are recorded. तो आपने बोला sir just because of accrual concept outstanding and prepaid items are appeared in the financial statement. Clear है? आगे बात करते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की। नेक्स्ट कंसेप्ट है मैचिंग कंसेप्ट। मैचिंग कंसेप्ट क्या कहता है? You have to match your revenue with the expenses उस पर्टिकुलर ईयर के, ठीक है, उस पर्टिकुलर ईयर के जितने भी रेवेन्यू है, जितने भी एक्सपेंसेस हैं, आपने उनको क्या करना है, मैच करना है एक दूसरे के साथ, ठीक है। तो देख सकते हो royalty income of one period should be match with the expenditure related to royalty earn. जो चीज मैंने बस बताई है ना, बस इतना याद रखो, मैचिंग कंसेप्ट में इतना ही आएगा। आगे बात करें नेक्स्ट कंसेप्ट, कहता है going concern. Going concern concept कहता है that according to this concept in accounting an enterprise is considered as going concern and it is presumed that it will continue its operation for foreseeable future. कहने का मतलब ये है, कहता है आपने बिजनेस की रिकॉर्डिंग इस तरह से करनी है, आपने बिजनेस की रिकॉर्डिंग इस तरह से करनी है कि आपका बिजनेस चलता रहेगा, गोइंग ऑन, गोइंग ऑन, रुकेगा नहीं, ठीक है। पुष्पाराज झुकेगा नहीं ना, ये रुकेगा नहीं। तो कहता है दैट गोइंग कंसर्न कंसेप्ट कहता है कि आपने ऐसे अज्यूम करना है कि आप फॉर एग्जांपल मुझे पता है मैंने कल मेरा बिजनेस कल बंद हो जाना है और आज की जो मैं ट्रांसेक्शन कर रहा हूँ वो ऐसे हल्के में ले रहा हूँ। कहता है ऐसा नहीं करना, आपने इसको इस तरह से चलाना है बिजनेस को कि ये जो है बिजनेस ये इनडेफिनाइट पीरियड के लिए डेवलप हुआ है। फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी कंपनी के साथ कोलैबोरेट किया, ठीक है, मैंने किसी कंपनी के साथ कोलैबोरेट किया, ठीक है, एक साल का ये एग्रीमेंट हुआ कि हाँ एक साल हम बस इकट्ठे काम करेंगे, ठीक है। अब हमने कोलैबोरेट किया, मैंने कहा एक साल बाद तो हमारा ये कोलैबोरेशन खत्म हो गया, इसकी accounting क्यों करूं मैं, ठीक है, तो कहता है आपने accounting उसकी करनी है, एज्यूम करना है that it will going on, going on and going on. Clear है? इधर हमने अभी छह कंसेप्ट कर लिए, होप सो यार समझ आ गई होगी। सारे के सारे मैंने बेस्ट तरीके से समझाए, विद एग्जांपल्स बताए हैं। बात करते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की, लास्ट कंसेप्ट आज का, that is a dual aspect concept. ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसका एमसीक्यू मुझे लग रहा है आ जाएगा, इंटरनल फीलिंग आ रही है मुझे। ड्यूल एस्पेक्ट कंसेप्ट कहता है for every debit there is an equal credit. कहता है अगर बिजनेस में कुछ आ रहा है ना ट्रांजैक्शन में, तो कुछ जा भी रहा हो। हर एक डेबिट के लिए एक डेबिट क्रेडिट बनाओ। एग्जाम्पल लेता हूं, मेरा ना जनरल स्टोर है, अब मेरे पास ग्राहक आता है, सर कोल्ड ड्रिंक देना, मैं कह ये लो कोल्ड ड्रिंक, बदले में मैं क्या लेता हूं, पैसे। हुआ क्या, देखो ध्यान से, मेरे से क्या गया सर, मेरे से गई कोल्ड ड्रिंक चलेगी, मेरी दुकान से क्या चल गया, कोल्ड ड्रिंक चलेगी, और पैसा मेरे पास आ गया। और अगर हम बात करें जो मेरे से कस्टमर मेरे से सामान लेके गया, उसके पास कोल्ड ड्रिंक आ गई, उसके पास कोल्ड ड्रिंक आ गई और उससे पैसा चले गया। तो ये कंसेप्ट यही है, कहता है हर एक ट्रांजैक्शन में दो इफेक्ट होते हैं, एक डेबिट एक क्रेडिट। इसलिए इस कंसेप्ट के तहत कहता है that every debit there is an equal credit. तो इधर लिखा भी है that A takes a loan of 1 million from his bank. The two accounts getting affected here are the bank's account of A and bank loan account. देखो फॉर एग्जांपल मैं बैंक लोन लेता हूं, मैं क्या करता हूं, बैंक लोन लेता हूं। जब मैं बैंक लोन लेता हूं, अब खुद बताओ, मेरे पास पहले मनी आ गई, लेकिन साथ में भी लाइबिलिटी भी तो इंक्रीज होगी, हुई कि नहीं हुई? हुई ना। मेरी, मेरे पास पैसा आया और लाइबिलिटी भी बढ़ गई, बैंक लोन अकाउंट टेंशन। तो देख रहे हो दो चीजें इधर इफेक्ट हो रही। तो हर एक transaction, each and every transaction में दो से ज्यादा चीजें इफेक्ट होती हैं। That is every debit there is an equal credit. So guys hope so यार आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। तो यही थे आज के इंपॉर्टेंट कुछ कंसेप्ट जो आपके साथ मैंने इधर डिस्कस करने थे। तो अगर लेक्चर अच्छा लगे तो लाइक बटन जरूर दबा देना, और अगर आप हमारा कोर्स परचेज करना चाहते हो जिसमें कंप्लीटली आपको गाइडेंस प्रोवाइड कर दी जाएगी रिलेटेड टू योर EPFO exam, आपको प्रॉपरली उधर नोट्स के साथ, आपके लेक्चर्स के साथ पूरा syllabus complete within 1 month complete करने के बाद आपको प्रॉपरली हम उधर टेस्ट सीरीज आपका कंडक्ट कराने वाले हैं। आपको प्रॉपरली हम गाइड करेंगे कि आप कहाँ पे लैक कर रहे हो, आपको कौन से टॉपिक के ऊपर कवर अप करने की जरूरत है, किसको एक तरह से किसके ऊपर काम करने की जरूरत है। तो आपको हमने लिंक डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दिया, आप उसे बाय कर सकते हो और अगर आप आईजी क्लासेस का कोड यूज करते हो तो आपको 55% ऑफ भी हो जाएगा। तो आपने सिंपली उधर कोड यूज करना है आईजी क्लासेस, ठीक है। तो आईजी क्लासेस का कोड यूज कीजिए और 55% ऑफ हो जाएगा। तो यही था आपके लिए। तो मिलेंगे जल्द अपने नए लेक्चर में, तब तक के लिए आप सबसे अलविदा।